भाजपा सांसद और आईपीएस अधिकारी बृजलाल जी ने अपने घर को गौरैया को समर्पित कर दिया है। जी हाँ, आज जब गौरैया को बचाने के लिए चारों ओर मुहिम चल रही है तो इस आईपीएस अधिकारी के घर में सैकड़ों घोंसले हैं, जिसमें 200 से भी ज्यादा गौरैया फल फूल रही हैं, उनकी ब्रीडिंग हो रही है, यानी उनके बच्चे भी हो रहे हैं। और खास बात यह है कि सभी गौरैया को इन्होंने यहाँ पर एक ऐसा माहौल दिया है जो एकदम प्राकृतिक है। जी हाँ, सामने आप देख सकते हैं कि गौरैया के लिए दाना पानी की व्यवस्था की गई है, चारों ओर हरियाली है और बड़ी संख्या में यहाँ सुबह और शाम गौरैया देखने के लिए मिलती हैं। यहाँ पे जो गौरैया फल फूल रही है वो तो है ही, साथ में बाहर से भी खूब गौरैया यहाँ पे आ रही हैं। दिल्ली में मौजूद भाजपा सांसद बृजलाल जी ने बताया कि इस मकान की नींव सितंबर 2010 में पड़ी थी और 2011 में यहाँ पर जब गौरैया का एक जोड़ा पहली बार आया, तभी से इन्होंने यहाँ पर गुल्लक को एक घोंसले के रूप में बनाकर वहाँ पर बाजरा, पानी और चावल रख दिया था। तब से गौरैया का आने का सिलसिला शुरू हुआ और आज तक गौरैया लगातार उनके घर में आ रही हैं। उन्होंने बताया कि सिद्धार्थ नगर के एक छोटे से गांव में जब वह रहते थे तो उनकी मां कहती थी कि चिड़िया कहीं भूखी ना रह जाए। वही चीज इन्होंने आज तक अपनाई है और माँ के जो संस्कार हैं कि चिड़िया भूखी नहीं रहनी चाहिए, इसीलिए प्रॉपर वे में यहाँ पे पूरी व्यवस्था उन्होंने कर रखी है। बृजलाल कहते हैं कि गौरैया उनके घर में नहीं रहती है, बल्कि वह गौरैया के घर में रहते हैं। यह जो पूरा घर है गौरैया का ही है, क्योंकि उनसे पहले गौरैया ने ही यहाँ पर अपना घर यानी डेरा जमा लिया था। गोमती नगर विस्तार में बने हुए भाजपा सांसद के इस खूबसूरत से घर में जब आप प्रवेश करेंगे तो आपको ऐसा लगेगा कि आप नेचर के बेहद करीब पहुंच गए हैं, क्योंकि चारों ओर रंग बिरंगे घोंसले हैं, गौरैया है, उनकी मीठी ध्वनि है। इसके साथ ही नारियल का जटा का बना हुआ घोंसला भी आपको सामने दिख जाएगा। चारों ओर हरियाली है, पेड़ पर भी घोंसले लगाए गए हैं। यही नहीं, देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी भाजपा सांसद और आईपीएस अधिकारी बृजलाल के इस प्रयास की प्रशंसा कर चुके हैं। आपको बता दें, गौरैया संरक्षण के लिए बेहद महत्वपूर्ण और एक बड़ा कदम बृजलाल जी ने उठाया है। दिल्ली में मौजूद होने के चलते उन्होंने सारी जानकारी फोन पर दी है और बृजलाल जी ने कहा कि उनका यह प्रयास निरंतर जारी रहेगा और आने वाले वक्त में वह और भी काफी व्यवस्था यहाँ पे करने जा रहे हैं। लखनऊ से अंजलि सिंह राजपूत की रिपोर्ट, न्यूज़ 18।